तो अभी तक हमने काफ़ी कुछ ऐड कर दिया हमारे Paint Application में और अभी ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूँ तो आप देख पाएंगे कि एक्चुअली में हमारा Paint Application कैसा है। तो यहाँ पे मैं बाय डिफ़ॉल्ट एक पेंसिल सेलेक्ट कर सकता हूँ और कुछ भी ड्रॉ कर सकता हूँ एंड उसके बाद यार मैं इरेजर से इसे इरेज भी कर सकता हूँ। एट द सेम टाइम मैं कोई भी साइज़ सेलेक्ट करके अपने stroke साइज़ को इंक्रीज़ कर सकता हूँ और, और अगर मैं इरेजर पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं फोर सिलेक्टर की मदद से, I mean like not C S S, यहाँ पे मैंने कर्सर को चेंज कर दिया है और मैं चीज़ें इरेज भी कर पा रहा हूँ। नॉट ओनली दिस, पिछले कुछ वीडियोस में हमने देखा किस तरीके से हम इस तरीके के कलर बॉक्स यूज़ कर सकते हैं और कोई भी कस्टम कलर हम सेलेक्ट करके ओके अगर करें तो हम उस तरीके का कलर क्रिएट कर पाएंगे, right. So that is what we can do here. By default अगर मैं इरेजर पे क्लिक करता हूँ so I will be able to erase the entire thing whatever I have created. So अभी हमने हमें काफ़ी कुछ डालना है इसमें, बट uh, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम इसमें ऐड कर सकते हैं कलर बॉक्सेस। सो अगर मैं एम एस पेंट ओपन करूँ यार जल्दी से यहाँ पे, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इस जगह पे हमारे पास बहुत सारे कलर ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पे हम कुछ इस तरीके के बटन्स ऐड करने वाले हैं ताकि हम कुछ कलर्स को डायरेक्टली एक्सेस कर सकें without clicking on this select colour option. तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास सेलेक्ट कलर है और यहाँ पे भी हमारे पास कलर बॉक्स ऑप्शन है, राइट। अगर मैं इसे ओपन नहीं करना चाहता और डायरेक्टली यहाँ से कुछ सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो उस तरीके का कुछ यहाँ पे मैं वो बनाने वाला हूँ, एक फ्रेम बनाने वाला हूँ और उसके अंदर सारी चीज़ें डालूंगा। So let's get started here. यहाँ पे मैं सबसे पहले क्या करूँगा यार, आ, मेरे पास एक टूल्स फ्रेम है, टूल्स फ्रेम के बाद मेरे पास एक साइज फ्रेम है, साइज फ्रेम के बाद मेरे पास कलर बॉक्स फ्रेम है और कलर बॉक्स फ्रेम के बाद मैं यहाँ पे बनाऊंगा कलर्स फ्रेम, राइट। सो मैं यहाँ पे लिख दूंगा दिस इज कलर्स फ्रेम और यहाँ पे मैं स्पेसिफिकली लिख दूंगा कलर्स फ्रेम इक्वल्स और मैं फ्रेम बनाने वाला हूँ। ये फ्रेम ऑलमोस्ट सेम होगा, आ, तो ये जो फ्रेम है वो फ्रेम वन के अंदर होगा, राइट। uh, जिनको नहीं पता है कि मैं कौन से फ्रेम स्ट्रक्चर के बारे में बात कर रहा हूँ तो आप प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं, या फिर अगर सिंपल वर्ड्स में मैं अभी आपको समझाऊं तो यार देखो ये जो ऊपर है ना ये हमारा फ्रेम वन है, ये पूरा चीज़, ये हमारा फ्रेम टू है और यहाँ पे ये हमारा टूल फ्रेम है, ये हमारा साइज फ्रेम है, देन ये हमारा सेलेक्ट कलर फ्रेम है, राइट। तो अभी मैं इसके आगे एक फ्रेम बना रहा हूँ जो मैं अभी प्लॉट करने वाला हूँ। तो मैं लिख दूंगा ये फ्रेम वन के अंदर होना चाहिए एंड साथ ही कुछ इस तरीके के प्रॉपर्टीज डाल दूंगा जो मैंने प्रीवियस फ्रेम में डाले थे। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है height, width and relief, border width, ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे भी अप्लाई कर दूंगा जो मैंने अभी जस्ट लिखा है। एंड इसके बाद इतना ही नहीं, अभी और सुनिए, यहाँ पे मेरे पास साइज फ्रेम है जहाँ पे रो जीरो है, कॉलम वन है, राइट। साइज फ्रेम के बाद मेरे पास एक कलर बॉक्स फ्रेम है जहाँ पे कॉलम टू है। तो डेफिनेटली ये जो होगा ना वो कॉलम थ्री पे प्रेजेंट होगा क्योंकि मैं इसे उसके बाद अप्लाई करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा यार कलर फ्रेम इक्वल्स ग्रिड और कलर फ्रेम की जगह मैं कलर्स फ्रेम लिखूंगा क्योंकि ये कलर्स कलर कलर बॉक्स नहीं है। And at the same time I will say column should be three definitely. और यहाँ पे मैं अभी के लिए एक बैकग्राउंड कलर ऐड करूंगा and the reason to add background colour is only because या कि मैं दिखाना चाहता हूँ कि how exactly it is looking as of now. I run this program now और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक और आ गया है फ्रेम और यहाँ इसके अंदर हम बटन डालने वाले हैं जो कि कुछ टॉप परफॉर्मिंग जो Primary Colors होंगे, राइट। तो मैं अभी के लिए सिर्फ दो या तीन बटन्स ऐड कर दूंगा जो मोस्ट यूज्ड कलर्स होंगे या फिर Primary Colors होंगे, and later on I will like add more things to it. तो यहाँ पे हमारे पास कलर्स फ्रेम के अंदर मैं जल्दी से बटन्स ऐड कर दूंगा यार। और यहाँ पे बटन्स ऐड करने के लिए मैंने पहले भी कुछ बटन्स ऐड किए हैं, जैसे कि साइज फ्रेम के अंदर कुछ बटन्स ऐड किए हैं, but instead of taking that मैं जल्दी से खुद ही क्रिएट कर लेता हूँ यार। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एंटर करूँगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा लेट्स से रेड रेड बटन और रेड बटन इक्वल्स और यहाँ पे मैं बटन बना दूंगा। तो यहाँ पे इसे मैं बोलूँगा कि ये कलर्स फ्रेम के अंदर होना चाहिए, तो यहाँ कलर्स फ्रेम लिखूंगा, उसके बाद मैं लिखूंगा टेक्स्ट शुड बी, मैं टेक्स्ट भी लिख रहा हूँ, हाँ I think it will look better. B G equals मैं रेड बनाऊंगा और दैट्स इट। मैं मुझे एक कमांड लिखना पड़ेगा और कमांड में यहाँ पे लैम्डा फंक्शन यूज़ करूँगा जहाँ पे मैं बोलूँगा कि मुझे करना है set colour, set I guess it is set colour only, colour dot set, okay I am very sorry, colour dot set I guess it is stroke colour dot set. Stroke colour हमारे पास जो है वो वेरिएबल है, I will say stroke colour dot set equals red. और यहाँ पे मैं इसको क्या करूँगा, ग्रिड कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा रेड बटन जो हमारे पास है, so red button dot grid, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा यार रो जीरो होना चाहिए और जो कॉलम है हमारा वो भी जीरो होना चाहिए, क्योंकि ये अब जो है ना ये कलर्स फ्रेम के अंदर है, दैट्स द पॉइंट. और इसे रन करके देखते हैं किस तरीके से दिखता है ये। और आप देख सकते हैं मेरे पास एक ये रेड आ गया, यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये रेड हो गया automatically. So it is working perfectly, great great great. Now यहाँ पे यार सबसे पहले मैं इस रेड को हटा दूंगा क्योंकि हमें वो उस चीज़ की जरूरत नहीं है। And at the same time मैं यहाँ पे इस पर्टिकुलर बटन पे ना एक विड्थ कमांड डाल दूंगा। सो विड्थ इक्वल्स टेन मुझे दिखना चाहिए ताकि ये सिमेट्रिक दिखे। सो विड्थ इक्वल्स टेन। मैं इस बटन में भी आ, कुछ बॉर्डर जैसी चीज़ें ऐड कर सकता हूँ जो कि हम लेटर ऑन कुछ इंप्रूवमेंट वीडियोस बनाऊंगा जिसमें मैं यूआई को और इम्प्रूव करूंगा, तो उस वीडियोस में हम कर सकते हैं। एज ऑफ नाउ मैं यहाँ पे ग्रीन लूँगा और बाद में मैं यहाँ पे भी इसको ग्रीन बटन कर सकता हूँ। सो यहाँ पे मैं लिख दूंगा ग्रीन बटन और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुझे रो वन डालना पड़ेगा क्योंकि आ, मैं ओवरऑल तीन बटन ऐड करने वाला हूँ। So red, green and blue I guess would be fine. So यहाँ पे मैं कंट्रोल डी से कॉपी कर सकता हूँ और यहाँ पे इंस्टेड ऑफ ग्रीन मैं लिख दूंगा ब्लू, राइट। सो यहाँ पे मैंने ब्लू लिख दिया है, सो ब्लू बटन हो गया और यहाँ पे मैं लिख दूंगा ब्लू एंड डेफिनेटली मुझे बैकग्राउंड कलर चेंज करना पड़ेगा for both of them and even this as well. So यहाँ पे ग्रीन और यहाँ पे ब्लू एंड फाइनली यार uh, मैं इस जगह पे बीजी को भी ग्रीन कर दूंगा एंड यहाँ पे इसको बैकग्राउंड कलर को ब्लू कर दूंगा। और and now you will understand what exactly we did right now. So यहाँ पे अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूँ तो आप देख सकते हैं हमारे पास तीन बटन है। ओके, मुझे यहाँ पे रो को चेंज करना पड़ेगा, जल्दी से वो कर देते हैं। तो यहाँ पे रो टू कर दूंगा and finally we are done. So let's run this program and अब आप देख सकते हैं यार कि जो कुछ फंडामेंटल Primary Colors हैं वो मेरे पास सामने ही हैं और अगर मैं उनमें से कोई भी चीज़ सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो डायरेक्टली एक्सेस कर सकता हूँ, राइट। तो जैसे कि अगर मैं रेड समझ जाऊँ तो red, okay, so it is okay, it is working, right. Green पे अगर मैं सेलेक्ट करूँ तो ये ग्रीन हो जाता है, ब्लू पे अगर मैं सेलेक्ट करूँ तो ब्लू हो जाता है। ये कुछ ऐसे Primary Colors हैं जो हमें बहुत रिसेंट, बहुत ही जल्दी जल्दी चाहिए होंगे और इसलिए मैंने यहाँ पे रखा है। आई वुड सजेस्ट कि हम इसमें और भी कलर्स रखें, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं एक्चुअल एम एस पेंट खोलता हूँ तो एक्चुअल एम एस पेंट में यार उन्होंने बहुत सारे कलर्स डाले हैं, बट उनके जो बटन हैं वो बहुत छोटे हैं, उन्होंने बस सर्कुलर फॉर्मेट में दिखाया ये चीज़, राइट। हम चाहे तो छः से लेके मे बी लाइक नौ तक बटन्स ऐड कर सकें, जहाँ पे हम most famous colours like black, white, red, green, blue, in primary colours को यहाँ पे ऐड करेंगे, राइट। तो उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी और इसे अभी हमें अपने Paint Application को बहुत ज़्यादा इंप्रूव करना है और हम कोशिश करेंगे कि मोस्ट ऑफ द फंक्शनैलिटीज़ जो एम एस पेंट में हम वो सारी चीज़ें इंप्लीमेंट कर सकें अपने Paint Application में जो हम Tkinter मॉड्यूल की मदद से बना रहे हैं using Python. So that's all for today's session. उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी और बाय।